एक बारति है हुँ बस ये कम है तो दाम में तो रखा है हाँ दाम में तो रखा है मैंने 2013 में एक भाशन सुनाता मित्रो, मैं भी सरकार में बैटा हूँ बंगला देश का, नेपाल का रुपिया नहीं गिरता है इतनी तेज से इंडिया का रुपिया गिर रहा है वो बयानी नहीं आ रहा है अजकल दिखाई नहीं रहे लोग होड लगी हो बता रहे बताओ होड लगी है कि संटर गोवर्मिंट जादा गिरती है कि रुपिया जादा गिरता है अब कोई भोली नहीं रहा एक चांदी चौक के रोड पे मैं काम करने आ रहा था अपना तो वहाँ देखा था कि सलंडर लेके कोई नाच डिस्को हो रहा था दस रुपए बढ़े थे अब ग्यारा सो पचास रुपए कोई नजरी नहीं आता रोड साफ है अब मालुम कहानी क्या है एक गाड़ी मैंने खरी दी है अब वो एवरेज नहीं दे रही है वो गाड़ी एवरेज नहीं दे रही है तो मैंने क्या काम करा है सारे रोडों की गाड़ियां बंद करा दी आप रोट खाली है मैरी चलेगी तो एवरेस तो आएग याएगा वही इसाब हो रहा है संसद को खाली करदो खाली हम ही सवाल करेंगे हमी जवाब करेंगे सब ओके की रिपोर्ट है है यह होगा तो ये बताईए कि सरकार तो खह रही हैं मेरे ख्याल से अब भी इतने बड़े अरपती नहीं है करोडपती जिस तब के को मैं ब्लोंग कर रहा हूं आप भी कर रहे हैं क्या आपके घर में सलंडर 600-700 का आ रहा है हमारे घर में तो पाइप लाइन लगी हुए गैस के तो पता नहीं लेकिन वो भी बढ़ी रही है अब पेट्रोल आपको 60 रुपर लीटर मिल रहा है तो डाल वाल कुछ सच्टी होई है तो पाइपलाइन ही लगी होगी आपके घर आगर कोँगा तो क्या कर पATHAN करा जा सकता है डाल सब्जी का भी कुछ है डाल सब्जी का तो लोग खा रहे हैं तो पता लग रहा है दीरे-दीरे दो-चार में ने रुको पूरी तरह से फ्लो आएगा ये यानि आपको लगता है कि सरकार के दाओं में हकीकत की जमीन पे उदावे तार-तार हो जाते हैं अटल सत्त यही है अब 24 सांसत जो हमारे जो सवाल पूछने वाले सांसत थे उन्हें किस बात के लिए निलंबित कर दिया गया मेंगाई पे चर्चा की मांग कर रहते हैं उन्हें निलंबद करके